जय श्री कृष्णा दोस्तो राधे राधे आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल स्पेशल टॉक में नवरात्री से पहले घर से बाहर निकाल दें ये पाँच चीजें वरना नाराज हो जाएंगी मा जगदंबे यूं तो मां अंबे हर पल अपने भक्तों का खयाल रखती हैं लेकिन नवरात्र के दिनों में माता रानी की पूजा विशेश फलदाई होती है इस दोरान पूजा का लाभ भी जल्दी मिलता है इसका कारण ये है कि मां दुरगा नवरात्री के दोरान पृत्वी पर निवास क उन सभी जगह मां अंबे निवास करती हैं और अपने भक्तों की पूजा प्रत्यक्ष स्विकार करती हैं। इसलिए मां दुर्गा की क्रिपा पाने के लिए नवरात्री को बहुत ही पावन माना जाता है। नवरात्री से पहले ही लोग घरों में तैयारियां भी शुरू कर देते हैं। जल्द ही शार्दिय नवरात्री की शुरुआत होने वाली है। ऐसे में यदि आप मां अंबे की कृपा पाना चाहते हैं तो शारदिय नवरात्री के शुरू होने से पहले अपने घर से कुछ चीजों को निकाल फेंके क्योंकि ये चीजें घर में नकारात्मक्ता लाती हैं। चलिए जानते हैं उन चीजों के बारे में। खंडित मूर्तियां। घर में किसी भी भगवान की खंडित मूर्ति नहीं रखनी चाहिए। इसे शुभ नहीं माना जाता है। अगर आपके घर में खंडित मूर्तियां हैं तो शारदिय नवरात्र के शुरू होने से पहले घर से इसको निकाल कर किसी पवित्र नदी में डाल पुराने जूते चप्पल अगर आपके घर में पुराने जूते चप्पल पड़े हैं जिनका इस्तेमाल आप नहीं करते हैं उन्हें नवरात्र शुरू होने से पहले घर से निकाल दें वास्तु जानकारों के अनुसार घर में पुराने जूते चप्पल रखने से नकारात्म तूटा हुआ कांच या फिर इससे बनी चीज़ें रखने से घर में नकारात्मक ऊर्जा आकर्शित होती है, जिसके कारण आर्थिक स्थिती कमजोर होने लगती है। जल में प्रवाहित कर दें।